साधक मित्रों, गुरुदेव के एक निर्देश आदेश का मुझे बहुत फायदा हुआ साधना में। मैं आपको उसको सुनाता हूँ। गुरुदेव का एक निर्देश है, साधकों ने रात्रि सोते समय 10-5 मिनट लेटे लेटे सांस या संवेदना पर ध्यान करना चाहिए, जब तक नींद न लगे। अनित्य अनित्य अनित्य, इसका अनुभव करना चाहिए। वैसे ही सुबह जाग जाते ही सांस संवेदना पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए पाँच दस मिनट के लिए, और उस भी समय अनित्य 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 पाँच दस मिनट बस। जब भी समय मिले, दिन में खाली समय, वेटिंग टाइम, सांस संवेदना, इसका अनुभव करके देखें, बहुत लाभ होता है। मेरा स्वयं का अनुभव है। सारी रात चिंता, भय, संशय मिटकर समाधि में स्थिति बनती है। निवरण पर्व में आखिरी निवरण संशय छिन्न भिन्न हो जाते हैं, तो क्रोध, द्वेष, निंदा, मत्सर मिट जाते हैं। मित्रों, रात्रि का समय ऐसा कहा गया है वात बढ़ जाता है, जिससे मन में संशय आता है। निवरण पर्व में गुरुदेव ने पांचवा स्थान दिया है संशय जो विचिकित्सा है उसे। तो ऐसे संशय, ऐसी चिंताएं और चिंताओं के कारण मन में संकल्प विकल्प बिना कारण के उत्पन्न होने लगते हैं, और ये रात्रि के समय में ज़्यादा होते हैं। वैसे ही जैसे बुढ़ापे में चिंता भय ज़्यादा लगता है, वैसे ही ये रात्रि का समय है जब चिंता भय ज़्यादा सताने लगते हैं। तब अगर अनित्य बोध हम कायम कर सके तो तुरंत चिंताओं का अंत हो जाता है, भय का अंत हो जाता है, आदमी वर्तमान में स्थित हो जाता है। जैसे ही संवेदना देखेगा या फिर सांस देखेगा, सांस देखते देखते संवेदना कैच करना चाहिए, जहाँ भी मिले शरीर में, विधिवत जाने की जरूरत नहीं, जहाँ भी मिले संवेदना देखी, और उसमें भी स्थूल से जो सूक्ष्म संवेदना है, जो फीबल संवेदना है, अस्पष्ट संवेदना है, उसे पकड़ना चाहिए। और वैसे करते करते नींद आ जाती है। तो उस समय हम वर्तमान में होते हैं तो चिंता भय सारे मिट जाते हैं। और व्यक्ति क्या सोचता है, अभी कुछ है क्या, अभी मैं वर्तमान में हूँ, अभी कोई चिंता है क्या, नहीं, अभी तो मैं मस्त लेटा हूँ। तो वो नींद पूरी समाधि स्थिति में बदल जाती है, अनित्य बोध पुष्ट होता है। और सारी रात, गुरुदेव तो कहते हैं यहाँ तक कि सारी रात तुम्हारी वह एक ध्यान अवस्था में बीतती है। सवेरे उठते ही पहले ध्यान हमें क्या आना चाहिए कि भाई मुझे सांस देखना है, संवेदना देखना है। वैसे ही जब जब खाली समय मिले तब तब जहाँ भी आपको इंतज़ार करना पड़े वहाँ हमें सांस या संवेदनाओं का अनुभव करना चाहिए, जिससे कि हम वर्तमान में रहें, हमारी निगेटिविटी न बढ़े और आगे जो आने वाला समय है यह वर्तमान समय की ही संतान रहेगा, तो वह भी अच्छा और लाभप्रद होगा। इतना कहकर धन्यवाद।